केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष गोयल तीन दिवसीय दौरे पर शिमला आए थे। इस दौरान उन्होंने प्रदेश में रेलवे लाइन के विकास और अन्य कई मुद्दों पर चर्चा की। पीयूष गोयल पत्रकार वार्ता कर हिमाचल में रेलवे की विकास की जानकारी दे गए। पीयूष गोयल ने कहा कि कोविड काल सभी के लिए मुश्किल दौर रहा, बावजूद इसके देश इस महामारी से निपटने में आत्मनिर्भर बना। उन्होंने बताया कि रेलवे ने 28 फरवरी तक 110 करोड़ टन माल ढोया है। मंत्री ने बताया कि हिमाचल में रेलवे के विस्तार के लिए मोदी सरकार तत्पर है। हिमाचल में चंडीगढ़ बद्दी रेलवे लाइन के लिए 200 करोड़ का प्रावधान किया गया। इसके अलावा भानुपल्ली बिलासपुर लाइन के लिए 405 करोड़ का प्रावधान किया गया है। उन्होंने बताया कि कांग्रेस की सरकार के समय में हिमाचल के लिए 108 करोड़ सालाना का प्रावधान था, जिसमें अब सात गुना की बढ़ोतरी की गई है। इस वर्ष के बजट में 770 करोड़ रुपए हिमाचल प्रदेश की अलग अलग योजनाओं के लिए दिया गया है। गोयल ने कहा कि कालका हेरिटेज रेलवे लाइन की स्पीड बढ़ाने के लिए इस ऐतिहासिक ट्रैक की दोबारा अलाइनमेंट की जाएगी, जिसका बजट स्वीकृत कर दिया गया है। उन्होंने बताया कि ऐतिहासिक रेल डिब्बों में सुधार किया जाएगा और सारे के सारे डिब्बों को बदल दिया जाएगा। नए डिजाइन बनाए जाएँगे, जिससे खिड़कियों के शीशे यहाँ की पहाड़ियों की खूबसूरती को निहारा जा सके। पठानकोट जोगिंदरनगर रेल के डिब्बे भी बदले जाएँगे। गोयल ने बताया कि पांवटा साहिब को जगाधरी तक जोड़ने के लिए भी रेलवे लाइन बनाने के लिए सर्वे किया जाएगा। उन्होंने कहा कि हिमाचल के विकास के लिए केंद्र की मोदी और प्रदेश की जयराम ठाकुर की डबल इंजन की सरकार में रेलवे भी अपना इंजन जोड़कर विकास को दोगुना करेगी। उन्होंने कहा कि ये सारे प्रोजेक्ट्स 15 अगस्त 2022 तक पूरे करने का लक्ष्य है। पीयूष गोयल ने कहा कि बद्दी में बीआईएस की लेबोरेटरी लगाई जाएगी, जिससे यहाँ पर निर्मित प्रोडक्ट्स को जाँच के लिए बाहर भेजने की आवश्यकता नहीं रहेगी।
जो बजट अभी पहली फरवरी को पेश किया गया वित्त मंत्री जी द्वारा, उसमें प्रधानमंत्री जी के दिशा निर्देश अनुसार 770 करोड़ रुपए हिमाचल प्रदेश की अलग अलग योजनाओं के लिए दिया गया है। 770 करोड़, जिसमें मैंने अभी अभी बताया बद्दी के लिए 200 करोड़ और भानुपल्ली बिलासपुर बेरी के लिए 405 करोड़ और बाकी अन्य अन्य योजनाओं के लिए और आवंटन किया गया। इससे दर्शाता है किस प्रकार से ये सरकार हिमाचल प्रदेश के लिए प्रतिबद्ध है। ये लगभग कितना सात गुना हो गया, 108 से बढ़ा के 770 करोड़, सेवन टाइम्स बजट हिमाचल प्रदेश के लिए आवंटित किया गया है। इन तीन लाइन नई लाइनें प्रोजेक्ट्स का काम अलग अलग क्षेत्र में चल रहा है जो हिमाचल प्रदेश को लाभ देगा और इन सभी प्रोजेक्ट्स में हम आगे तेज गति से काम करेंगे। एक और खुशखबरी जो मैं आज देने के लिए उत्सुक हूँ, जो पिछले दो दिन की बैठकों में ही तय हुआ है, जिससे मुझे विश्वास है आपको आनंद होगा, जो कालका से शिमला एक हेरिटेज लाइन वर्षों वर्षों से शिमला की सेवा कर रही है। इसमें हमने मेरी पिछली विजिट में दो साल पहले कोशिश की थी कि इसकी स्पीड बढ़ाने के लिए क्या क्या काम किया जा सकता है। उसमें हम बहुत ज़्यादा सफल नहीं हो पाए क्योंकि बहुत स्टीप ग्रेडियंट है और कर्वेचर्स भी बहुत ज़्यादा है। तो आज माननीय मुख्यमंत्री जी ने अनुरोध किया और एक बहुत अच्छा आइडिया दिया कि अगर कुछ हिस्सों में ग्रेडियंट ज़्यादा है या अगर कर्व बहुत शार्प है तो राज्य सरकार भी हमें मदद करेगी और हम कोशिश करेंगे कि उन स्टीप कर्व्स को अगर हम थोड़ा और रीअलाइनमेंट करके स्पीड बढ़ा सकें तो उसके लिए आज मैंने ऑर्डर किया है कि आरडीएसओ के अधिकारी यहाँ पे आएँगे और एक नई स्टडी करेंगे कि कुछ थोड़ा बहुत अलाइनमेंट चेंज करके, एग्जिस्टिंग अलाइनमेंट पे तो हम सफल नहीं हुए स्पीड बढ़ाने में, लेकिन एक थोड़ा रीअलाइनमेंट करके अगर स्पीड बढ़ सके तो उसका मैंने आज आदेश जारी कर दिया है। आरडीएसओ के अधिकारी आके देखेंगे। टेक्निकली बड़ा मुश्किल काम है पहाड़ों में, फिर भी पुनः एक बार हम कोशिश करने के लिए सर्वे करेंगे। उसका बजट मैंने आज अप्रूव कर दिया है, <clears throat> अधिकारी आके उसको स्टडी करने जा रहे हैं।